बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome to TSC। मैं हूं Adeel mansoor। आज हम आपको बताएंगे कि Cancer के पेशेंट्स को radiation therapy के क्या साइड इफ़ेक्ट्स मिलते हैं और उनको मैनेज किस तरह किया जा सकता है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब।
अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।
व्यूअर्स, Cancer के पेशेंट्स में अक्सर डॉक्टर्स ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले या बाद में रेडिएशंस एडवाइस करते हैं और कुछ कैंसर्स ऐसे भी हैं जिनमें सिर्फ रेडिएशंस की जाती हैं। कीमोथेरेपी और radiation therapy दोनों के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। इन थेरेपी से जहां Cancer सेल्स ख़त्म होते हैं, वहीं हेल्दी नॉर्मल सेल्स भी टूटने लगते हैं। जिस्म के कुछ सेल्स जैसे कि blood cells, skin cells, hair cells और गट के सेल्स ज़्यादा मुतासर इसलिए होते हैं क्योंकि इनमें टूटने और बनने का अमल रूटीन में ज़्यादा एक्टिव होता है। रेडिएशन से होने वाला एक बहुत कॉमन साइड इफ़ेक्ट थकन और कमज़ोरी का होता है, जिसकी वजह एनीमिया या खून की कमी हो सकती है। रेड सेल्स टूटने की वजह से ऑक्सीजन की सप्लाई बॉडी में कम हो जाती है, जिससे कमज़ोरी होने लगती है। इसको हल करने के लिए अपने डॉक्टर से आयरन सप्लीमेंट्स ले सकते हैं। कोशिश करें कि ज़्यादा भाग दौड़ के काम ना करने पड़ें। Cancer के पेशेंट्स को चाहिए अपने घर में कोई हेल्पर साथ रखें और मसाज, योगा वगैरह से जिस्म को आराम दें। जिस्म के जिस हिस्से पे रेडिएशन जाती है वहाँ कुछ हफ्तों में खारिश और सुर्खी आने लगती है। स्किन की हिफाजत के लिए ऐसे सोप्स और लोशन इस्तेमाल करें जो सेंसिटिविटी को कम करते हों। धूप में स्किन मज़ीद ख़राब हो सकती है। बाहर निकलते वक्त सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें। अपने नेल्स को तराश कर रखें ताकि खुजाने से नुकसान ना हो। बालों का गिरना कीमोथेरेपी के साथ रेडिएशन का भी एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। रेडिएशन ट्रीटमेंट ख़त्म होने के तीन से छः महीने में बाल दोबारा आने लगते हैं। कुछ स्टेप्स पे अमल करके आप अपने आप को ग़िज़ा की कमी से बचा सकते हैं, जैसे नरम या सादा खानों का इंतखाब कीजिए, फ्रेश जूसेस, सूप्स और ड्रिंक्स लेते रहें। अगर ज़बान खुश्क हो जाती है तो खाने से पहले कुल्ली कर लें। मुंह में छाले हों तो मिर्च मसाले वाले खाने इस्तेमाल ना करें। मतली की सूरत में कम बू वाली ठंडी चीज़ें खाएं। व्यूअर्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूं, अगर आपको पढ़ने का शौक है तो नॉलेज Health मैगजीन को आज ही सब्सक्राइब कीजिए। स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना नाम और शहर का नाम लिख के व्हाट्सएप कीजिए और हर महीने नॉलेज Health मैगजीन अपने मोबाइल पे पढ़िए। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। व्यूअर्स, ब्रेन ट्यूमर के लिए radiation therapy करवाने से सर में दर्द होना, भूलने की बीमारी, मतली और बोलने में तकलीफ हो सकती है। सीने की रेडिएशन से दिल पे भी असरात आ सकते हैं, जैसे कि दिल की धड़कन पे फ़र्क पड़ना, arteries का डैमेज होना, हार्ट फेल वगैरह। फेफड़ों पे रेडिएशन सूजन आ सकती है, जिसे रेडिएशन न्यूमोनाइटिस कहते हैं। ऐसी सूरत में खांसी, सांस में तकलीफ और सीने में दर्द महसूस हो सकता है। पेट के एरिया में रेडिएशन से पेट में दर्द, लूज मोशन, उल्टी, मतली और गैसेस की शिकायत हो जाती है। इन सिम्टम्स को मैनेज करने के लिए आप नरम, ज़ूद हज़म ग़िज़ाएँ लें और अपने मील्स को छोटे-छोटे वक्फे में डिवाइड करके लीजिए। व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिंक्स हमने आखिर में शेयर किए हैं जो आप देख सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।